सब्सक्राइब कर लीजे आरवी चैनल को इस लाल बटन को दबाके इसके साथ जो घंटी का निशाने से भी दबा दिये गा ताकि नए स्मार्टफोन की वीडियो जाब तक पहुशती रहे हैं आपको इनको खरीदना चाहिए या फिर नहीं तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा अगर आप बजट इयर बट्स लेने की सोच रहे हैं क्योंकि इन दोनों की कीमत काफि जादा कम है बॉक्स आपको इनके कुछ इस सरी किसे मिल जाते हैं चली बात कर लेते हैं सबसे पहले बट्स Q1 के बारे में तो दोस्तो Q1 आपको मिल जाता है इसका बॉक्स भी आपको बिलकुल S1 की तरह ही दिया गया है पीछी की तरफ ये सारी स्पेसिफिकेशन्स दी गई है आप पढ़ सकते हैं इसके अंदर आपको Bluetooth version 5.1 का support मिल जाता है और इसके अंदर आपको quad mic का support दिया गया है यानि एक earbud के अंदर आपको दो mic मिल जाते हैं तो इसके अंदर आपको इस feature काफी जादा बढ़िया दिया गया है noise cancellation को लेकर इसमा आपको काफी बढ़िया performance मिलेगी right side पर ये सारी features दिये गए हैं बाकि दोस्तों के उपर आपको box पे rate लिखा हुँ मिलता है 3499 का तो 3500 की MRP है लेकिन कीमत है इसकी 1300 ये आपको 1300 में online मिल जाएगा चली देखते हैं birds Q1 के साथ आपको 1300 में क्या-क्या मिलता है तो जैसे आप unbox करते हैं सबसे पहला आपको box में आपको मिल जाता है कुछ इस तरीके से case इसके अंदर आपको नीची की तरफ दिये गए हैं कुछ user manual इस तरीके से सारी information इसके अंदर आपको मिल जाती है बाकी दोस्तो box के अंदर आपको इसके बाद दी गई है ये black color में data cable जो काफी important है इसके अंदर आपको type C cable दी गई है इसकी जो length और quality है वो काफी ज़दा बढ़िया है और दोस्तो quality काफी ज़द अच्छी होने के साथ आपको type C cable की खुबी भी दी गई है ये भी काफी ज़द अच्छी है आखर में आपको रखवा मिल जाता है इसका ये case कुछ इस तरीके के look में आपको इसकी जो quality दी गई है वो आपको बहुत ज़द अच्छी मिल जाती है बाकी पीशे की तरफ आपको charging port दिया गया है कुछ इस तरीके से इसको आप open कर सकते है नॉर्मली सबी ऐसे open होते है case के बीच में आपको digital display भी मिल जाती है जिससे आप अपनी battery percentage चेक कर सकते है कि ये कितने charge हो गए बाकी दोस्तो earbuds आपको कुछ इस तरीके से मिल जाते है इनकी जो build quality है वो काफी जादा बढ़िया है नीची की तरफ आपको इनमे indicators भी दिये गए है आप देख सकते है blue, red light जहां blink हो रही है दोस्तो earbuds की जो battery है वो मिलती है आपको 40 image की case की जो battery है वो है 400 image की battery backup इसके अंदर आपको earbuds में मिल जाएगा 6-8 घंटे के आसपास अराम से इतना battery backup इनके अंदर आपको मिल जाएगा और charging time इनके अंदर आपको देखने को मिलता है लगबग 90 minutes के आसपास तो दोस्तों इनके अंदर आपको battery backup भी काफी बढ़िया दिया गया है और case की battery भी काफी अच्छी मिल जाती है charging time भी आपको काफी अच्छा मिल जाता है देड़ घंटे के आसपास लगबग देड़ घंटे में ये चार्ज हो जाएंगे इसके साथ दोस्तों इनके अंदर आपको touch control दिया गया है magnetic connection मिल जाता है आप इस तरह के से place करते हैं तो ये automatically यहां पर connect हो जाते हैं और दोस्तों इसके अंदर आपको ENC का भी support दिया गया है touch control मिल जाता है तो कोई button नहीं दिया गया आप type करेंगे और साथ इसको use कर सकते हैं sound की quality भी आपको बहुत जादा बढ़िया दी गई है इसके अंदर तो ये सारी खूबिया है true cabards Q1 में 1300 रुपे में चलिए बात कर लेते हैं S1 के बारे में दोस्तों इसकी कीमत है 200 जादा मेहंगी ये आपको मिल जाएगा 1500 में features इसके अंदर भी आपको वैसे ही मिल जाते हैं बाकी फर्क आपको मिल जाता है charging case को लेकर सबसे बड़ा इसके अंदर आपको charging case के अंदर जो आपको battery मिलती है वो मिलती है 500 image की इसके अंदर आपको MRP दी गई है box के ओपर 4000 की 4000 की MRP है लेकिन ये आपको मिल जाएगा online 1500 में 200 का फर्क है दोनों के अंदर चलिए कर लेते हैं इसको भी unbox देख लेते हैं क्या के दिया गया है इसके साथ और कितना फर्क है Q1 और S1 के अंदर तो दोस्तों इसकी भी packing आपको वैसी ही मिल जाती है सबसे पहले उपर की तरफ रखा हुआ आपको मिल जाता है केस नीची की तरफ कुछ यूजर मैनूल दिये गए हैं इस तरीके से इसके बाद आपको रखा हुआ मिल जाता है ये वारंटी कार्ड बाकि दोस्तों इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है तो ये खुबी दोनों में सेम है इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल मिल जाती है अब दोस्तों सबसे बड़ा फरक है चार्जिंग केस को लेकर इसके जो केस का लुक है वो आपको थोड़ा डिफरेंड दिया गया है थोड़ा सा अलग मिल जाता है चार्जिंग पोर्ट इसमा आपको फ्रेंड में ही दिया गया है नीची की तरफ कुछ इस तरीके के लुक में आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है जो कि type support है और दूसरा बड़ा फर्क आपको case में मिल जाता है इसका ये किसका जो opening style है वो आपको different दिया गया है इसको आपको चीस सेरी किसे slide करेंगे तो ये open हो जाते हैं तो इसके अंदर आपको वो box type का style नहीं मिलता sliding design मिल जाता है जो काफी जादा बड़ी है लगता है काफी unique design है इसका तो ये खुब इसके अंदर आपको काफी जादा अच्छी दी गई है तीसरा फर्क आपको दोस्तो बड़ा इसमें मिल जाता है इसकी battery को लेकर इसकी case की जो battery है वो है 500 image की Q1 के अंदर आपको मिलती है 400 image की S1 के अंदर आपको मिल जाती है 500 image की तो ये खुब इसके case के आपको और ज़्याद अच्छी मिल जाती है बाकी earbuds आपको उसी तरिकी के look में दिये गए हैं काफी जादा बड़ीया quality के साथ बाकी खुब या भी एक जैसी दी गए हैं दोनों के अंदर deep bass मिल जाता है दोनों के अंदर आपको touch control ले दिया गया है buttons नहीं मिलते इसके साथ ENC और quad mic भी दोनों के अंदर आपको मिल जाते हैं तो दोस्तो sound को लेकर और build quality को लेकर दोनों बहुत ही जादा बड़ीया है सबसे बड़ी खुबी यह है दोनों की आपको कीमते काफी जादा अच्छी मिल जाती है काफी जादा कम और कम rate में आपको features काफी जादा बड़ीया दिये गए हैं फिर भी अगर आपको budget कम है तो आप 1300 में Q1 ले सकते हैं काफी बड़ीया qualities के अंदर आपको दी गई हैं और अगर आप 200 रोपे जादा खर्च करते हैं तो 1500 में S1 के अंदर आपको charging case का design जादा बड़ीया मिल जाता है sliding design में और इसके अंदर आपको battery case की और जाद अच्छी दी गई हैं 500 image की जो Q1 के अंदर आपको 400 image की मिलती हैं तो दोस्तों ये दोनों ही बहुत जादा बड़ीया हैं आपको इन दोनों में कौन से जाद अच्छा लगे कमेंट करके ज़रूर बताईएगा वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिएगा और इस वीडियो का अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दिएगा मिलता है अगली वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाबाई